जी मेरा एक सवाल है हालाँकि आप हाल ही में एक काफ़ी चर्चाओं में है बिश्नोई समाज के जो संरक्षक थे कुलदीप बिश्नोई जो एक बीजेपी के नेता भी हैं उनको हटाया गया है। और आप भी इसको लेकर काफ़ी बार आपने कई बार बयान भी दिए हैं सार्वजनिक मंच पर भी कहा है। क्या आपकी प्रतिक्रिया रहेगी इस पूरे घटनाक्रम को लेकर?
अशोक जी मेरा निवेदन ये है हम व्यक्तिगत रूप से किसी के ऊपर कोई आक्षेप नहीं लगाते।
हम्म।
व्यक्तिगत कोई जीवन किस तरह से जीता है वो उसके व्यक्तिगत जीवन का प्रश्न है। लेकिन किसी समाज का अगर आप नेतृत्व करना चाहते हो सामाजिक कोई दायित्व ग्रहण करना चाहते हो तो समाज की जो मर्यादा है उस मर्यादा का आपको सम्मान करना होगा।
हम्म। हम्म।
हर समाज की अपनी सभ्यता संस्कृता संस्कृति और परंपराएँ रही तो कोई समाज ऐसा नहीं चाहेगा हमारी सभ्यता काल कवलित हो हमारी परंपराएँ टूटी हमारी मर्यादाएँ टूटे। क्योंकि मुख्य आदमी जैसा आचरण करता है दूसरे लोग उससे प्रभावित होकर उनका अनुसरण करते हैं। तो जब समाज की रोटी और बेटी की एक मर्यादा रही है समाज की रोटी और बेटी का समझ समाज में ही रहे। ये वो भी जानते हैं उनके पूर्वज भी जानते रहे। चौधरी भजन लाल जी मुख्यमंत्री रहे उन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया।
हम्म। हम्म।
समाज ने उनको पलकों पे बैठा कर रखा।
हम्म।
आज भी सम्मान समाज के दिल में उनके प्रति वही इज़्ज़त का सम्मान का भाव है।
हम्म।
और चौधरी कुलदीप जी थे उनका भी लोग सम्मान कर रहे थे इज़्ज़त कर रहे थे। मैंने पहले भी उनके घर पे जाकर के उनको चेताया था ये समाज की मर्यादा के विरुद्ध है।
हम्म।
जैसा कि मैंने अनुरोध किया बिना संस्कारों के शिक्षा अंधी और अधूरी होती है पतन का कारण बनती है। और पुत्र मोह में यही उन्हीं के साथ में हुआ। लेकिन हमने फिर भी एक आग्रह किया अगर समाज का नेतृत्व करना चाहते हो तो समाज की मर्यादा का अनुरूप आपको रहना होगा।
हम्म। लेकिन साधु जी आप जो बात कह रहे हैं सरकारें या आज के ज़माने में ये कहा जाता है कि इन सब चीज़ों से बाहर आना चाहिए एक दूसरे के ताकि इस चीज़ों के सारी की सारी चीज़ें वो समाप्त हो जाएँ। लेकिन आप इसका विरोध सामाजिक स्तर पे कर रहे हैं क्या क्या कहना चाहेंगे?
ऐसा है कोई भी समाज हो हर समाज की अपनी एक संस्कृति रही खान पान पहनावा आचार विचार ये ऐसी चीजें हैं जैसे भौतिकवाद की चकाचौंध हमारे बाहरी शरीर को प्रभावित करती है इसी तरह से सभ्यता संस्कृति परंपरा रीति और रिवाज ये हमारे अंतर मन को अंतर जगत को ये प्रभावित करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर शास्त्रों को उठा करके देखोगे अतीत का इतिहास इस बात का गवाह है। समाज के अंदर भी जब संबंध किए जाते हैं रिश्ते किए जाते हैं स्वगोत्र के अंदर कोई संबंध रिश्ता नहीं होता। माँ का गोत्र पिता का गोत्र दादा का दादी का गोत्र नानी का गोत्र इनमें रिश्ते नहीं होते हिंदू समाज में। हिंदू समाज तो सात पीढ़ियों तक के रिश्ते नहीं होते थे। लेकिन समाज के अंदर करोगे तो कई और डीएनए की दृष्टि से भी आप देखोगे ऐसे कई घातक रोग और बीमारियाँ होती है जिनसे बचना बड़ा जटिल असंभव हो जाता है।
और एक बात दूसरी बात व्यवहारिक दृष्टि से देखें, अंतरजातीय संबंध आप करोगे तो एक वो समाज है जो आपकी समाज की परंपराएँ, रीति रिवाज, परंपराओं से बिल्कुल भिन्न है। उस परिवार की बेटी आपके परिवार में आएगी तो उसको आमूल चूल अपने जीवन में बदलाव लाना पड़ेगा। अगले परिवार के रहन सहन, खान पान, आचार विचार कैसा है? अगर ऐसा नहीं तो स्वाभाविक आपके वैचारिक मतभेद होंगे, परिवार के साथ मतभेद होंगे। और कल संबंध विच्छेद मैंने हज़ारों ऐसे उदाहरण मैं आपको प्रस्तुत कर सकता हूँ। अंतर्जातीय विवाह किसी भी समाज में चले जाओ, हज़ारों में एक आदमी गया तो मुझे पता नहीं है, अन्यथा कोई भी आज तक तो वो सक्सेस नहीं हुए। चाहे डीएनए की दृष्टि से देखो, चाहे स्वास्थ्य की दृष्टि से देखो, जो इस तरह के जो बेमेल जो संबंध होते हैं, वहाँ जहाँ एक विकृति परिवार में होती है, साग गीता जी के शब्दों में कहूँ तो वहाँ होने वाली औलाद भी वो वर्णशंकर होती है। और वर्णशंकर जो होती है उसके लिए न धर्म होता है, न मर्यादा होती है, न सभ्यता, न संस्कृति होती है।
हम्म। हम्म।
इंसान के रूप में एक दो पैर वाला पशु मनुष्य रूपेण मृगाश्चरंती, इस तरह से वो जीवन जीते हैं।